Hi friends, Nishi's Zaikedar kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं white sauce pasta की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, क्रीमी और चीज़ी white sauce pasta. वैसे तो पास्ता बनाना बहुत ही आसान है, पर वाइट सॉस बनाने के लिए थोड़ा ध्यान देना पड़ता है। इसमें बटर और मैदा की रेशियो सेम रखनी चाहिए। तो चलिए शुरू करें। पास्ता बनाना तो वैसे बहुत ही आसान है, पर white sauce pasta बहुत ही टेस्टी और यम्मी लगता है। और थोड़ा वाइट सॉस बनाने के लिए थोड़ा सावधानी बरतनी पड़ती है। तो पास्ता बनाने के लिए लेंगे कुछ वेज। तो ये स्वीट कॉर्न लिए हैं, थोड़ा सा कैप्सिकम कटा हुआ, लहसुन, गाजर कटा हुआ, प्याज कटा हुआ लेंगे। और ये सॉस बनाने के लिए मैदा, बटर, नमक है, चीज़ लेंगे, ब्लैक पेपर है, पाउडर है, ऑर्गेनो, चिली फ्लेक्स और सॉस बनाने के लिए दूध लिए हैं। तो सबसे ये पास्ता है, पास्ता इस तरह का लिए हैं, आप कोई भी तरह का पास्ता ले सकते हैं। तो सबसे पहले पास्ता को बॉईल कर लेंगे। तो एक पतीला गैस पे चढ़ा दिए हैं, उसमें पानी डाल दिए हैं। इसको हाई पे गरम कर लेंगे। जब थोड़ा उबाल आने लगेगा तब पास्ता डालेंगे। तो इसमें वन टीस्पून ऑयल डाल देंगे। ऑयल डालने से पास्ता चिपकता नहीं है। हाफ टी स्पून नमक डाल देंगे। अब अच्छे से घुल जाएगा तब इसमें पास्ता डालेंगे। पानी उबालने लगा है, अब पास्ता मिला देते हैं। फ्रेंड्स, ऑयल ज़्यादा नहीं डालेंगे, एक ही टीस्पून डाले हैं, नहीं तो पास्ता ज़्यादा ऑयली हो जाएगा और उसमें वाइट सॉस और सभी मसालों का फ्लेवर कोटेड नहीं होगा। मीडियम फ्लेम पे पास्ता को पकाते हैं। आठ से दस मिनट में अच्छा से पक जाएगा। आठ दस मिनट हो गया है, चेक कर लेते हैं पास्ता को पका है कि नहीं। ये अच्छे से आसानी से कट गया है। उप्स, स्लिप हो रहा है। हम इसको गैस को बंद कर लेते हैं और गर्म पानी को छान लेते हैं। पास्ता को ठंडे पानी से भी धोएंगे ताकि ये ओवर कुक ना हो, ज़्यादा गले नहीं, और ज़्यादा गल जाने से चिपक जाता है क्योंकि इसमें हीट रहता है। इसको ठंडा कर लेंगे और इसको रख देंगे। अब एक पैन गैस पर चढ़ा देते हैं। इसमें टू टीस्पून ऑयल डाल देंगे।
ऑयल गरम हो जाएगा तो इसमें लहसुन डालेंगे। लहसुन को हल्का भून लेंगे। लहसुन से अच्छा फ्लेवर आता है और इसका टेस्ट अच्छा लगता है। लहसुन आप ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर लहसुन आपको नहीं पसंद हो तो नहीं भी डाल सकते हैं। अब इसमें शिमला मिर्च डाल देंगे। एक शिमला मिर्च है, काट लिए हैं, गाजर भी बारीक काट लिए हैं, प्याज को भी काट लिए हैं, सबको डाल देंगे। इसमें स्वीट कॉर्न भी डाल देंगे और सबको मिलाते हुए अच्छे से चला लेंगे। फ्लेम को मीडियम पे रखेंगे। इसको ज़्यादा नहीं पकाना है, हाफ कुक हो जाएगा हल्का सा, उतना ही इसको फ्राई करना है। इसमें नमक डालेंगे, हाफ टी स्पून डाले हैं। Friends ध्यान रहे, नमक पास्ता में भी डाले हैं, वेज में भी डाले हैं और वाइट सॉस में भी डालेंगे, तो टेस्ट के अनुसार आप डालिएगा। सॉफ्ट होने लगा है सभी वेज। आपके पास जो भी वेज हो वो डाल सकते हैं। ये हो गया है, अब गैस को ऑफ कर देते हैं। अब वाइट सॉस बनाते हैं तो एक कढ़ाई को चढ़ा दिए गैस पे, ये गर्म हो गया है। अब फ्लेम को लो कर देंगे। कढ़ाई गरम गरम होने के बाद फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें टू टीस्पून बटर डालेंगे। जब बटर मेल्ट हो जाएगा तो इसमें मैदा डालेंगे। Friends जितना बटर इस्तेमाल करते हैं उतना ही इसमें मैदा डालते हैं, तो टू टीस्पून मैदा डालेंगे तभी वाइट सॉस ज़्यादा अच्छा बनेगा। अगर ज़्यादा आपको वाइट सॉस चाहिए तो जितना आप बटर डालिए उतना ही आप मैदा डालिए। इसको हल्का सा भून लेंगे, कच्चापन इसका निकल जाएगा। ये भून गया है, अब इसमें दूध मिलाएंगे। तो पहले थोड़ा सा दूध डालेंगे क्योंकि दूध डालते के साथ ही इसमें लम्स पड़ जाते हैं, तो थोड़ा थोड़ा करके दूध डालेंगे और इसको लगातार चलाते रहेंगे। फ्लेम को लो पे रखेंगे। अच्छे से मैदा और दूध को मिला देते हैं ताकि लम्स ना रहे। देखिए मिलने लगा है अच्छे से। इस तरह इसको चलाते रहेंगे लगातार। अब इसमें बाकी दूध को भी मिला देते हैं।
लो फ्लेम पे इसको दो तीन मिनट लगेगा और अच्छा से सॉस बन जाएगा। कच्चापन भी निकल जाएगा। सॉस ठीक होने लगा है, इसमें नमक डाल दिए हैं। इसको लगातार चलाते रहेंगे। सॉस गाढ़ा भी हो गया है। अब इसमें मिलाएंगे वन टीस्पून चिली फ्लेक्स। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स ना हो तो आप इसको घर में भी बना सकते हैं। रेड चिल्ली को मोटा मोटा ग्राइंड कर लीजिए। ऑर्गेनो डाले हैं वन टीस्पून। ऑर्गेनो भी मार्केट में अवेलेबल हो जाता है, आसानी से मिल जाता है। और फ्रेंड्स, अगर आप पिज़्ज़ा मार्केट से मंगाते होंगे तो उसमें छोटे छोटे पॉकेट देते हैं और उसमें जो बच जाए उसको भी रखिए, फेंकिए नहीं, उसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्लैक पेपर हाफ टी स्पून डाले हैं। सबको अच्छे से मिला लेते हैं। ये सॉस रेडी हो गया है। ज़्यादा थिक भी नहीं रखेंगे और ज़्यादा पतला भी नहीं रखेंगे। बिल्कुल सॉस परफेक्ट बना है। अब इसमें भेज को मिला देंगे। ये वाइट सॉस बहुत ही यमी बनता है और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और ये सबका फेवरेट भी है। बच्चा तो खासकर इस पास्ता को बहुत ही पसंद करते हैं। लो फ्लेम पे एक मिनट के लिए भेज को पकाएंगे सॉस के साथ। अगर सॉस गाढ़ा हो जाए तो इसमें थोड़ा सा मिल्क और भी मिला सकते हैं। देखिए अच्छे से खौलने लगा है, उबाल आने लगा है। एक मिनट के लिए इसको पकाते हैं। और गेनो थोड़ा कम लग रहा था तो ये हाफ टी स्पून और डाल दिए हैं। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब इसमें पास्ता को डाल देंगे। फ्लेम को लो ही रखेंगे और अच्छे से इसको मिला देते हैं सॉस को पास्ता में। देखिए अच्छे से मिल रहा है। अगर आपका सॉस ठीक हो जाए तो उसमें दूध मिला देंगे थोड़ा सा, जिससे अच्छा से कोटेड हो जाए पास्ता में। अच्छे से मिल गया है। बहुत ही अच्छा खुशबू आ रहा है पास्ता का। देखिए कितना अच्छा से अंदर तक वाइट सॉस कोटेड हो गया है पास्ता में। इस तरह का होना चाहिए। अब इसमें ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए चीज़ को ग्रेट करके डाले हैं। चीज़ तो सबका ही प्यारा और फेवरेट है, चीज़ सबको पसंद आता है। चीज़ आसानी से मेल्ट हो जाएगा, तब तक इसको चलाएंगे। चीज़ मेल्ट हो गया है, अब ये रेडी हो गया है। गैस को ऑफ कर दिए हैं। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। Friends, इस तरह आप बनाएं। इसको प्लेट में निकाल के दिखा रहे हैं। बहुत ही अच्छा बना है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। इसका टेस्ट सबको बहुत पसंद आएगा। Friends, अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, बेल प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Thank you for watching.